हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं सी चंचल आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel SRTC legal help Hindi में। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अगर आप huf के PAN Card के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एक AFFIDAVIT की ज़रूरत होती है। तो वो AFFIDAVIT कैसे बनाना होता है, उसका क्या फॉर्मेट होता है, वो फॉर्मेट आपको हम हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करवा देंगे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। बस उसमें सिंपली कुछ एडिटिंग करनी पड़ेगी आपको। वो एडिटिंग क्या करनी है उसके बारे में हम डिटेल में समझेंगे। कितने रुपए के स्टैम्प पेपर पर इसको प्रिंट करवाना होता है, जो भी बारीक बातें हैं आज सारी समझेंगे हम, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती है इनके साथ। तो देखिए, इसके लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिएगा। तो आइए चलिए देखते हैं। सबसे पहले इसकी स्टार्टिंग कहाँ से होती है। देखिए, हमेशा जो पेज, जिस पेज पर आप बना रहे हैं उस पर आपको ऊपर थोड़ा सा स्पेस छोड़ना होगा स्टैम्प के लिए। नेक्स्ट देखिए, HUF PAN Card Affidavit। तो अब देखिए, जो भी आपको डिटेल फिल करनी है यहाँ पर, उसके लिए आपको यहाँ पर कर्ता जो है उसका PAN Card, आधार कार्ड दोनों होना ज़रूरी होता है, दोनों अटैच करने होते हैं आपको। और जो बाकी फैमिली मेंबर्स हैं उनका यहाँ पर सिर्फ आधार कार्ड ही रिक्वायर्ड है। अब देखिए यहाँ पर कर्ता कौन होगा, हम अज्यूम कर लेते हैं एक फैमिली है, दो हस्बैंड वाइफ, उनके दो बच्चे। तो जो हस्बैंड है वो यहाँ पर हमारा कर्ता माना जाएगा और उस हस्बैंड की हमें यहाँ पर डिटेल फिल करनी है शुरू में। तो देखिए, जो हस्बैंड है उनका नेम आ गया, सन ऑफ, तो उनका फादर नेम आ जाएगा यहाँ पर, एज, तो उनकी एज यहाँ पर उनके डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंग आपको यहाँ फिल करनी है। रेजिडेंस ऑफ रेजिडेंशियल एड्रेस भी अकॉर्डिंग टू आधार कार्ड आ जाएगा। एंड एज अ कर्ता ऑफ माई huf अफर्म, ठीक है, तो ये अफर्म कर रहे हैं कि ये भी जो भी डिटेल इन्होंने लिखी है वो सही है। तो देखिए नेक्स्ट फर्स्ट पॉइंट में क्या बोला गया है, दैट आई एम कर्ता of our HUF which is known as. तो देखिए huf का नाम क्या होता है, नॉर्मली देखिए huf का नाम होता है जो हस्बैंड है उनका नेम, देन huf आता है लास्ट में। जैसे कि अगर हम मान लेते हैं रमेश कुमार नाम है फादर का, तो रमेश कुमार huf, ये यहाँ पर huf का नेम होगा। नेक्स्ट देखिए, that as on today name of coparceners. तो देखिए कर्ता के अलावा जो भी यहाँ पर मेंबर्स हैं फैमिली के वो कोपार्सनर्स होते हैं, उन सब की आपको डिटेल यहाँ पर फिल करनी है। तो देखिए नेम आएगा उन सब का। तो देखिए नेम किसके अकॉर्डिंग, जो आप यहाँ डॉक्यूमेंट अटैच कर रहे हैं और क्या अटैच कर रहे हैं, आधार कार्ड, तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर डिटेल्स उन सब की फिल करनी है। तो देखिए कर्ता की भी यहाँ पर आपको डिटेल, उनका नेम, फादर नेम और हस्बैंड नेम, दोनों दोनों में से आप यहाँ पर कोई भी डाल सकते हैं। एड्रेस डालना है आप। अब ये third point, that the above said HUF is in existing since 28 November 2007। तो ये डेट कहाँ से लिखी हुई है, ये डेट कैसे आपको लिखनी है। एक्चुअली देखिए यहाँ पर जैसे मैंने एग्जांपल लिया हस्बैंड वाइफ एंड दो चिल्ड्रंस, तो जो पहला फर्स्ट चिल्ड्रन जिस डेट को उसका बर्थ हुआ होगा वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर हमारी huf की एग्जिस्टिंग डेट मानी जाएगी कि वो उस दिन से एग्जिस्ट कर रही है हमारी huf। तो वो डेट आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। और अगर यहाँ पर सिर्फ हस्बैंड वाइफ है दो जने और आपको huf रजिस्टर करवानी है तो उस सिचुएशन में यहाँ पर आपको जो भी आपका मैरिज सर्टिफिकेट की डेट है वो यहाँ पर आपको मेंशन करनी होगी।
बट आपकी HUF जो है वो ऑपरेटिव तभी कहलाएगी जब आपका फर्स्ट बेबी होने के बाद, उस दिन से ही आपकी HUF ऑपरेटिव कहलाएगी। अब आगे देखते हैं हम, देखिए हिसार, यहाँ पर जो भी आपका प्लेस है वो यहाँ पर आपको मेंशन करना है, ये हम येलो कर देते हैं। नेक्स्ट देखिए डेट, आपको आज की डेट डालनी है जिस दिन आप ये बना रहे हैं AFFIDAVIT. अब देखिए वेरिफिकेशन आई तो देखिए यहाँ पर भी वेरिफिकेशन कौन देगा, कर्ता। तो यहाँ पर भी कर्ता की बेसिकली डिटेल डालनी है, उनका नेम आ जाएगा, उनका फादर नेम आ जाएगा। नेक्स्ट बस आपको इसमें और कुछ एडिटिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब AFFIDAVIT बहुत आसान है ये, आप ये आसानी से खुद बना सकते हैं। अब देखिए जो डेपोनेंट लिखा हुआ है इसके ऊपर कर्ता को साइन करना है दोनों जगह पर। इसके बाद बात आती है देखिए इसके लिए कितने रुपए के स्टैम्प पेपर की ज़रूरत होती है। दस रुपए के स्टैम्प पेपर पर आप इसे प्रिंट करवा सकते हैं और इसे फिर नोटरी भी करवाना है। यह बनाना बहुत आसान है, आप इजीली HUF के लिए PAN Card apply कर सकते हैं। तो आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताइएगा। अब हमारी अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।